नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी क्या vasundhara raje पर कोई बड़ा फैसला लेती हुई नजर आएगी? क्योंकि vasundhara raje bjp कार्यालय के बाहर पाई गई हैं और यहां पर एक बड़ी मीटिंग के लिए पहुंची हैं। ऐसे में देखा जाए तो vasundhara raje की बात कहें तो भारतीय जनता पार्टी में कोई बड़ा पद उन्हें मिलता हुआ नजर नहीं आई है, ना ही राजस्थान में कोई बड़ी जिम्मेदारी vasundhara raje को सौंपी गई है। ऐसे में देखा जाए तो राजस्थान में sachin pilot, अगर कांग्रेस की बात कही जाए तो यहाँ पर आपसी कलह का सुलह हो जाता है और यहाँ पर sachin pilot भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए नजर आते हैं। अशोक गहलोत के साथ हाथ मिलाते हुए दिखाई देते हैं और दोनों चुनावी मैदान में उतरते हुए भारतीय जनता पार्टी की हार का दावा करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन अब यहाँ पर vasundhara raje की नाराजगी को दूर करने के लिए यहाँ पर कांग्रेस ने तो नाराजगी दूर की ही, लेकिन अब क्या राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी vasundhara raje की नाराजगी को दूर करने के लिए क्या उनको CM चेहरे के रूप में उतारती हुई नजर आएंगी? क्योंकि vasundhara raje की लगभग यही मांग रही है कि यहाँ पर कोई बड़ी जिम्मेदारी चुनाव से पहले उन्हें मिलती हुई नजर आए। लेकिन vasundhara raje की बात कही जाए तो भारतीय जनता पार्टी में एक मंत्री बनकर रह गई हैं, लेकिन अभी तक कोई बड़ी जिम्मेदारी vasundhara raje को या फिर CM के चेहरे के रूप में अभी तक उतारी नहीं गई है। वहीं आपको बता दें कि कई बड़े ऐसी चीज़ें सामने आती हैं कि भारतीय जनता पार्टी यहाँ पर आ, दावे करती हुई नजर आती है कि उनकी पार्टी की जीत होगी। वहीं अमित शाह राजस्थान में बोलते हुए नजर आते हैं। वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये कहा जाता है कि बहुमत के साथ सरकार बनेगी। लेकिन अगर चेहरे की बात कही जाए तो CM चेहरे पर भी कोई बड़ा फैसला ना लेना, ये सबसे बड़ी कमी भारतीय जनता पार्टी की नज़र आती है। क्योंकि कांग्रेस की तरफ से दावा किया जाए तो sachin pilot कहीं ना कहीं यहाँ पर CM चेहरे के रूप में बखूबी नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में इस वीडियो के माध्यम से आप देख ही रहे होंगे कि vasundhara raje bjp दफ्तर के बाहर दिखाई दी हैं। अब ऐसे में बड़ी मीटिंग होती है तो क्या vasundhara raje मीडिया के सामने कोई बड़ा ऐलान करती हुई भी नजर आएंगी? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि क्या अब राजस्थान में vasundhara raje कोई बड़ा खेल खेलती हुई नजर आएंगी? क्या ये बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी या फिर भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा झटका मिलता हुआ नजर आएगा? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।